प्यारे छात्रों, आज हम लोग सीखेंगे Transformer के बारे में। Transformer एक ऐसी युक्ति है जो वोल्टेज को अप या डाउन कर सकती है। जैसे आपके घर के आसपास में Transformer लगा होगा, उस Transformer का काम क्या होता है क्या आप जानते हैं? उस Transformer का काम है वोल्टेज को डाउन या अप करना। लेकिन हमारे घर के पास जो Transformer लगे होते हैं वो उसका काम डाउन करना, वोल्टेज को डाउन करना। तो हम एक एक करके यहाँ पे उनके सारे पार्ट्स के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहला पार्ट्स है उसका मेन टैंक। सबसे पहला पार्ट है मेन टैंक। मेन टैंक क्या होती है? मेन टैंक वो होती है जो नर्म लोहे का बना होता है और उसमें Transformer ऑयल दिया रखा होता है। उसी Transformer ऑयल के अंदर में वाइंडिंग्स रखी होती है। उसमें दो तरह की वाइंडिंग होती है। पहली वाइंडिंग जो होती है हाई वोल्टेज वाइंडिंग होती है और दूसरी वाइंडिंग जो होती है लो वोल्टेज वाइंडिंग होती है। और दोनों वाइंडिंग्स को Transformer ऑयल के अंदर रखी होती है। उसके बाद Transformer ऑयल के जो टैंक जो होते हैं, टैंक उसके ऊपर पे क्या होती है कि टैंक के ऊपर पे बुशिंग लगे होते हैं, बुशिंग, बुशिंग उसमें आप देखे होंगे दो अलग-अलग बुशिंग लगे होते हैं। तीन बड़े-बड़े बुश होते हैं और तीन छोटे-छोटे बुश होते हैं। जो तीन बड़े-बड़े बुश होते हैं वो हाई वोल्टेज के कनेक्शन के लिए होते हैं और जो तीन छोटे-छोटे बुश होते हैं वो लो वोल्टेज के कनेक्शन के लिए होते हैं। उसके बाद उसमें आपको मिलेगा थर्मामीटर। मेन टैंक में आपको एक थर्मामीटर भी मिलने वाला है। थर्मामीटर क्या करता है? वो टेम्परेचर मेजर करता है, ऑयल का टेम्परेचर मेजर करता है। मेन टैंक के ऊपर थर्मामीटर लगा होता है जो ऑयल के टेम्परेचर को मेजर करता है। और मेन टैंक में एक चीज और आपको मिलने वाला है, उसका नाम है एक्सप्लोजन बेल्ट। एक्सप्लोजन बेल्ट उसी तरह से काम करता है जैसे आपके कुकर में लगा हुआ बेंट, बेंट प्लग जो होता है वो काम करता है। अत्यधिक गर्म हो जाने की स्थिति में वो लोगों को खतरा ना करे, इसलिए वो बेंट खुद टूटकर पूरे उसके जो वेपर होता है उसके अंदर उसको रिलीज कर देता है। जस्ट उसी तरह से Transformer में भी वही काम यहाँ पे करता है। एक्सप्लोजन बेंट होता है जो कि अत्यधिक टेम्परेचर की वजह से जो गर्म हो जाती है, ये टूट कर उसे खत्म कर देती है। और आगे है रेडिएटर। Transformer के दोनों ओर कुछ पंखे जैसी आकृति का आप देखे होंगे बना हुआ है। वो एक्चुअली में से उसमें Transformer ऑयल, ऑयल जो है वो ठंडा होने के लिए आती है। उस पतली पतली झिर्रियां उसे नीचे गिरती है, उसके बीच से हवा निकलती है, जिसके कारण वो तेल ठंडा हो जाता है। तेल ठंडा हो जाने के बाद वापस वो तेल चला जाता है मेन टैंक में और इस तरह से कंटिन्यू होते रहता है। आगे जो है वाइंडिंग कोर है, वाइंडिंग कोर के बारे में जानेंगे तो मेन टैंक के अंदर वाइंडिंग्स रखी होती है, वाइंडिंग्स, और उसमें जो वाइंडिंग्स होती है वाइंडिंग कोर पे लगाई जाती है, कोर, कोर के ऊपर वाइंडिंग होती है और उस वाइंडिंग के ऊपर पे जो लगा के रखते हैं और फिर उसे तेल के अंदर डाल दिया जाता है। यानी कि वहां पे टोटल जो वाइंडिंग होती है हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज की वाइंडिंग होती है, उसमें हम तेल के अंदर रखते हैं। और Transformer के जस्ट ऊपर पे एक होता है जिसको कंजर्वेटर टैंक बोलते हैं। कंजर्वेटर टैंक का क्या काम है, उसमें अगर मेन टैंक में तेल कम हो जाए उस तेल को पूरा करने के लिए कंजर्वेटर टैंक का तेल यूज किया जाता है। कंजर्वेटर टैंक का तेल यूज किया जाता है। कंजर्वेटर टैंक में एक लगा होता है, ब्रीदर लगा होता है, जो कंजर्वेटर टैंक में मॉइस्चर जाने से रोकता है, मॉइस्चर जाने से रोकता है। ठीक, ब्रीदर में सिलिका जेल दिया जाता है। सिलिका जेल का काम है कि मॉइस्चर को सोख लेना, ठीक है, मॉइस्चर को सोख लेना। उसके बाद उसमें एक बकोल्ज रिले भी होती है। बकोल्ज रिले क्या होती है, जब भी उस तरह का अलार्म बजाता है, जब भी आसपास के जो भी बकोल्ज रिले का काम है अलार्म देना। जब भी Transformer अत्यधिक हीट हो जाता है तो बकोल्ज रिले उसे एक आवाज के साथ आपको सतर्क करती है। उस बकोल्ज रिले के अलार्म की वजह से आप उसको वहां पर कर सकते हैं। ये 500 केवी वोल्टेज के Transformer के ऊपर लगाई जाती है और 500 केवी के नीचे के Transformer में ये बकोल्ज रिले नहीं लगाया जाता है। आप ध्यान रखेंगे, ये बकोल्ज रिले आपको देखने को तभी मिलेगा जब ये बड़े Transformer 500 केवी या उससे ऊपर के Transformer में आप जाएंगे। तो इसमें आपने देखा यहाँ पर कि Transformer के पार्ट्स को समझने में आपको कितना आसान हुआ। तो आप इसको बहुत ही अच्छे तरीके से देखें और समझें। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो Transformer के सारे पार्ट्स को आपने यहाँ पर एक एक करके देखा और उसका काम भी देखा। I hope आपको।